नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर रिशी गुपता है और मैं चीर में काड़ेक साइंसेज आज मैं एक कुरोना वाइरस के बारे में बताना चाहता हूं जो एक नया इश्ट्री नाया है ओमिक्राउन करके इसके बारे में कहना चाहता हूं आप सभी जानते हैं कि ये केसिज काफी केसिज ओमिक्राउन वाइरस के वजए से हैं ये अभी हम व्ल्ड वाइट देखें तो इस समय यूरोप में और अमेरिका में इस ओमिक्राउन की वजए से बहुत जादा केसों में बड़ोतरी हुई है जबकि वहाँ पे पॉपलेशन आल्रेडी डवल वैक्सिनेटेड है इसके बाब यो भी वहाँ पर केसिज काफी बड़े हैं तो मैं आज इस ओमिक्राउन वाइरस के बारे में कुछ ओमिक्राउन वैरियंट के बारे में कुछ करना चाहता हूँ तो पहला उमिक्रोन वायरस कियो इंपॉर्टेंट है इसलिए इमपॉर्टेंट है कि जो इस वायरस में काफी सारी weetisant तो यह प्रैक्राउन यह वायरस आपको दिखेग म्कूरणा आया ता उससने काफी डिफॉर्ट है जो इसकी मेर्न प्रोटीन ओ स्प तो जो इसमें से सबसे बड़ा चेंज है वो सबसे बड़ा चेंज है और अभी जितनी भी modern vaccine बनी थी नई vaccines बनी थी वो सारी vaccines spike protein के against बनी थी तो इस spike protein चूंकी spike protein ही change हो गए तो इसलिए वो सारी vaccines काफी ineffective हो गए पर उन vaccines का भी कुछ effect है तो जो first line defense है उसको में इंटिबडी बोलते हैं तो अनिटिबडी कम नहीं कर पा रहे हैं पर जो दूसरी इपनिटी है जिसको हम 해ी इंचेशना इंचेशन ए भ रहा है इसलिए ये भी देखा गया है कि जिन लोगों को डबल वैक्सीन लगी हुई है और उसके बाद उन लोगों ने यदि बूस्टर डोज लगाया है तो वैक्सीन की एफिकेसी पचास-साथ परसेंट तक है means कुछ लेबल तक उनको उनको रुका जा सकता है उस विमारी को बढ़ने से रुका जा सकता है तो एक तो बड़ा इंपर्टन पार्ट यह हो गया है दूसरा इंपर्टन पार्ट क्या है कि ये देखा गया है कि because of this mutation ये जो ओमिक्रॉन वाइरस है ये काफी तेजी से पहलता है क्या इसका मतलब यह है कि जाला serious है नहीं याद रखिए कि इसकी seriousness normal coronavirus से two-third कम है means almost 75% less serious है means यदि 100 लोगों को coronavirus infection होता है और उसमें से करेब 15 लोग serious होते हैं तो इस virus के infection से केवल 5 लोग ही serious होएंगे तो यदि death rate 2% है total coronavirus में तो इसकी death rate है वो less than 1% है तो यह important part है समझने के लिए कि भाई ये virus बहुत तेजी से फैलता है जतनी तेजी से delta फैलता था हम लोगों ने दिरना है कि delta virus बहुत तेजी से फैला यह उससे भी तेज फैलता है इसका मतलब यह है कि यदि एक omicron का patient आप आपके पास से भी निकला और आपके इस पास 5 मिंट भी बात किया तो हो चकता है कि आपको वो infection लग जाए पर safety अच्छी बात है कि यदि लगेगा भी तो it will work it will behave like a normal flu कि आपको cold cough हुआ serious pneumonia होने के chances बहुत कम है अभी भी आप दिखेंगे साड़े 300 cases में अभी भी कोई भी patient हमारे यहां पर जिनको documented omicron है और कोई भी patient बहुत serious नहीं हुआ और किसी की भी death नहीं हुए तो यह एक बहुत important point है पर हम क्या करें यदि यह आ रहा है तो naturally it is going to cause serious spread आपके घर में बहुत सारे लोगों को infection हो सकता है तो डरने की बात नही serious नहीं होने वाला है दूसरा यदि आप precautions लेते हैं ये भी देखा गया है कि जिन लोगों को एक बारी infection हो चुका है और उसके बाद उनको vaccine लग चुकी है तो उन लोगों को इसका infection होने के बहुत काम chances है जिन लोगों ने केवल vaccine लगाई और infection नहीं हुआ है उसको infection होने के ज को follow करें, crowding, crowded place में ना जाएं और important part यदि आप already vaccinated नहीं है या दूसरी vaccination आपकी due है तो वो दूसरी vaccination आप अभी तुरंत कराएं यदि आपका due है और यदि आप eligible है booster dose के तो booster dose लगवाएं naturally precautions लेना और care करना बहुत जरूरी है ताकि ये ना फैले, of course डरने की कदे जरूरत नहीं है क्यांकि ये virus बुलकुल भी serious नहीं है और आपको बुलकुल इसके लिए बुलकुल भी डरने की जरूरत नहीं है बस care करने की जरूरत है धन्यवाद कर दो